पहले चीन पर दुनिया भर में महामारी फैलाने के आरोप लगी, अब चीन स्पेस मिशन के जरिए दुनिया के लिए नया खतरा पैदा कर रहा है। पिछले तीन साल के अंदर के लॉन्चिंग के बाद तीन रॉकेट कंट्रोल से बाहर हो गया है। रिसेंटली एग्जाम्पल शनिवार का रात का है, जब चीनी रॉकेट मलेशिया के पास हिंद महासागर में जा गिरा है। इसके कारण आसमान में जो आतिशबाजी हुई उसकी तस्वीर और वीडियो मलेशिया के कुचिंग सिटी में कैप्चर किए गए हैं और सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रहा है। चौंकाने वाली बात यह भी है कि नासा के अंतरिक्ष साइंटिस्ट जोनाथन मैकडुएल ने इस घटना के कुछ दिन पहले ही चीनी रॉकेट धरती से टकराने की चेतावनी भी दी थी। चाइना ने 24 जुलाई को अंतरिक्ष में लॉन्ग मार्च 5B rocket छोड़ा था। अंतरिक्ष साइंटिस्ट जोनाथन ने हाल ही में आशंका जताई थी कि 24 जुलाई को छोड़ा गया चीनी रॉकेट इसी हफ्ते ही धरती पर कहीं गिरेगा और ऐसा ही हुआ है। ये पिछले तीन साल में हुई तीसरी घटना है। दरअसल चीन के रॉकेट छोड़ते समय उस पर कंट्रोल रखता है, लेकिन लौटते समय वो नियंत्रण से बाहर हो जाता है। चीन ने भी ये बात स्वीकार की है कि रॉकेट को गिराते समय पानी में गिराने की कोशिश की जाती है, लेकिन वो कंट्रोल से बाहर हो जाता है। इससे पहले 2021 में इसी सीरीज के रॉकेट के साथ भी ऐसा ही हुआ था। तब रॉकेट मालदीव के पास समुद्र में गिरा था। वहीं 2020 में भी चीनी रॉकेट ने पश्चिमी अफ्रीका और अटलांटिक महासागर में आकर गिरा था। स्पेस Research और टूरिज्म से जुड़ी कई कंपनियां जैसे स्पेस एक्स एक ही रॉकेट को दोबारा इस्तेमाल करने पर काम कर रही है, लेकिन चीन ऐसा नहीं कर रहा है। वो दुनिया पर अपनी धाक जमाने के लिए देशों के लिए खतरे को बढ़ा रहा है। जो रॉकेट चीन के कंट्रोल से बाहर हो रहा है उसका नाम है लॉन्ग मार्च रॉकेट। ये चीन का सबसे खास रॉकेट है। पिछले तीन साल में चीन के तीन रॉकेट पहले ही कंट्रोल से बाहर हो चुका है। खतरे इसलिए भी बना हुआ है क्योंकि पिछले साल मई महीने में ही चीन ने लॉन्ग मार्च 5B Y2 rocket को छोड़ा था। वो धरती से करीब 170 से तीन सौ बहत्तर किलोमीटर के बीच लो ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा है। ये 25,490 किलोमीटर प्रति घंटे से घूम रहा है। आशंका जताया जा रहा है कि मई महीने में छोड़ा गया लॉन्ग मार्च 5B Y2 rocket 25,490 kilometre प्रति घंटा की रफ्तार से धरती के अंदर प्रवेश कर सकता है। ऐसा हुआ तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है, चीन ने साफ तौर पर इसकी वजह नहीं बताई है। I hope आपको चीन दुनिया के लिए नया खतरा क्यों पैदा कर रहा है इसके बारे में समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।